Self Rescuer, तो Self Rescuer भी क्या है, Escape Appratus है। Self Rescuer का पूरा का पूरा functioning almost similar to gas mask है। डिफरेंस क्या है कि Self Rescuer में हम दिखाए थे कि ये एक पाइप टाइप दिख रहा है जो कैनिस्टर और फेस को अटैच कर रहा है, लेकिन इसमें क्या होता है, सॉरी, लेकिन इसमें क्या होता है, वो ये जो पाइप होता है वो इसमें नहीं होता है Self Rescuer में, ठीक है। जैसा कि हम लोग देख सकते हैं ये पर्सन उसको पहना हुआ है तो डायरेक्ट ये कैनिस्टर डायरेक्ट फेस से अटैच होता है, ठीक है। इसके लिए कोई हेलमेट टाइप का स्ट्रक्चर नहीं रहता है, ये डायरेक्टली नोज और माउथ से अटैच रहता है और ये कैनिस्टर रहता है जिसमें कि केमिकल्स रहता है। तो इसका भी सेम टू सेम वही working है। क्या working है कि माइंस में सबसे पॉइजनस गैस सीओ है, जो कि मेनली पाया जाता है बर्निंग के कारण, स्पॉन्टेनियस हीटिंग के कारण, एक्सप्लोजन के कारण, कंबशन के कारण, ठीक है। तो सीओ ही है सबसे पॉइजनस गैस है। बाकी S two S, N two, N O X भी पॉइजनस हैं, लेकिन वो उतना पाया नहीं जाता कोल माइंस में। नॉर्मली सीओ पाया जाता है जो कि बहुत ज़्यादा पॉइजनस है अगर उसका कंसंट्रेशन 50 से ज़्यादा हो। तो इसका वेट कितना है, 1 के जी। इसका भी वही फंक्शनिंग क्या है कि ये सीओ गैस को एक केमिकल होपकेलाइट रहता है जो मिक्सचर है कॉपर डायो सॉरी कॉपर ऑक्साइड और मैग्नीज डाइऑक्साइड का होपकेलाइट एक मिक्स केमिकल है जो मिक्सचर है, जो सीओ गैस को सी ओ टू में कन्वर्ट कर देता है। तो सी ओ टू में कन्वर्ट करने से क्या होता है कि हम लोग पॉइजनस गैस को इनहेल नहीं कर रहे हैं, सी ओ को इनहेल डायरेक्टली नहीं कर रहे हैं, ठीक है। इसको भी हम लोग कहाँ यूज़ कर सकते हैं, तो एयर में 2% से ज़्यादा सी ओ नहीं होना चाहिए, नहीं तो वहाँ सफिशियंट अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन नहीं होगा, प्लस इतना ज़्यादा हीट प्रोड्यूस होगा कि हम लोग उसको बियर नहीं कर पाएँगे। और हाँ, इसमें क्या है कि हम लोग एक्सटर्नल एटमॉस्फेयर पे डिपेंड कर रहे हैं ब्रीथिंग के लिए, तो एक्सटर्नल एटमॉस्फेयर में सफिशियंट अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन होना चाहिए। By sufficient amount of oxygen I mean oxygen should be at least greater than 16%, ठीक है। उससे कम होगा तो हम लोग का सर्वाइवल डिफ़िकल्ट हो जाएगा। माइंस रेगुलेशन के हिसाब से मिनिमम ऑक्सीजन होना चाहिए कितना, 19%, कहीं भी जहाँ वर्कर्स पास कर रहा है या वर्क कर रहा है। लेकिन सेफ्टी के हिसाब से, मतलब सर्वाइवल के हिसाब से 16% ऑक्सीजन एटलीस्ट होना चाहिए। तो इसको भी जहाँ हम लोग लेके जाएँगे तो वहाँ क्या करेंगे, फ्लेम सेफ्टी लैंप लेके जाएँगे। तो मेनली ये सब एपरेटस क्या है, ये Escape Appratus है। मान लीजिए कि हमको पता चल रहा है कि कहीं ब्लास्टिंग हो गया, कहीं एक्सप्लोजन हो गया, कहीं आग लग गया, उधर का डस्ट और फ्यूम हमारे पास आ रहा है, तो उस एयर में क्या होगा कि सीओ बहुत ज़्यादा होगा, तो हम लोग इसको Self Rescuer को लगा के वहाँ से निकल सकते हैं और फ्रेश एयर बेस तक आ सकते हैं। फ्रेश एयर बेस क्या है, अफेक्टेड पार्ट ऑफ माइन, जहाँ भी आग लगा हो उससे सबसे नज़दीक का प्लेस जहाँ पर हम लोग को फ्रेश एयर ईजिली अवेलेबल हो, उसको फ्रेश एयर बेस बोलते हैं, ठीक है।
तो इसका मेन पर्पस क्या है कि ये वियरर जो इसको पहन रहा है उसको एस्केप करने में मदद करता है वैसे एटमॉस्फेयर से जहाँ पर पॉइजनस गैसेस हो सकता है, ठीक है, जनरली आफ्टर ए फायर और एक्सप्लोजन इन ए माइन। तो बहुत सारे फॉरेन कंट्रीज़ में Self Rescuer को लेके जाना कंपलसरी रहता है, हमारे यहाँ वैसा कोई रेगुलेशन नहीं है। नॉर्मली थर्ड डिग्री माइंस में जब भी लोग जाते हैं तो Self Rescuer को लेके जाते हैं, ठीक है। Self Rescuer कहाँ रखा रहता है? तो ये लैंप रूम में रखा रहता है या बगल में कोई रूम हम लोग बना के रखते हैं वहाँ पर इसको रखते हैं। Self Rescuer और कैप लैंप दोनों एक साथ ही इशू होता है जहाँ भी इसका फैसिलिटी अवेलेबल है, ठीक है। तो आगे क्वेश्चन है कि Self Rescuer को कब हम लोग यूज़ करेंगे? तो Self Rescuer को हम लोग तब यूज़ करेंगे जब हम लोग को फायर का, एक्सप्लोजन का या स्पॉन्टेनियस हीटिंग का क्लियर साइन दिखे, ठीक है। हम लोग अपने तक स्मोक को आने का वेट नहीं करेंगे। मान लीजिए हम लोग एक्सप्लोजन का कहीं आवाज़ सुनते हैं, हम लोग को लगा कि एक्सप्लोजन हुआ, तो इमीडिएटली हम लोग क्या करेंगे, Self Rescuer को पहन लेंगे ताकि हम लोग सीओ गैस को इनहेल ना करें। सीओ गैस क्या है? कलरलेस ओडरलेस है, ठीक है, लेकिन बहुत ज़्यादा टॉक्सिक है। तो कौन कौन सा साइन मिलने पर हम लोग सीओ को, ये Self Rescuer को पहनेंगे? तो क्लाउड्स ऑफ स्मोक, ठीक है, बहुत ज़्यादा स्मोक का क्लाउड दिखा, इसका अर्थ है कि कहीं आग लगा या एक्सप्लोजन है। स्मेल ऑफ कंबशन गैसेस, जैसे कि स्पॉन्टेनियस हीटिंग में बताए थे सेकेंड, उसका सेकेंड स्टेज में क्या होता है, पेट्रोल टाइप ऑर्डर आता है, थर्ड स्टेज में टेरी ऑर्डर आता है, तो वैसा कुछ स्मेल आ रहा है तो इसको हम लोग पहन लेंगे। सपोज किसी वर्कर को हेडेक आ रहा है या चक्कर आ रहा है तो भी इसको पहनेगा, ठीक है। अनएक्सपेक्टेड डस्ट एडीज, इसका अर्थ है कि डस्ट साइक्लोन के रूप में आ रहा हो, तो उससे हम लोगों को क्या पता चलेगा कि हो सकता है फायर डैम्प एक्सप्लोजन कहीं हुआ हो, उसके फॉरवर्ड शॉक वेव के कारण डस्ट क्या है हवा में बहुत तेज़ी से उड़ के आ रहा है, ठीक है। तो हो सकता है अब कोल्ड डस्ट एक्सप्लोजन भी हो, तो वैसे केस में भी आदमी क्या करेगा, Self Rescuer को पहन के एस्केप करेगा। और सडन प्रेशर सर्ज, मतलब कि प्रेशर, हम लोग प्रेशर गॉज यूज़ करते हैं माइंस में, प्रेशर को नापने के लिए अगर अचानक उसमें बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ होता है, इसका अर्थ क्या है कि कहीं एक्सप्लोजन हुआ है, उसके ही दबाव के कारण प्रेशर बढ़ रहा है, ठीक है। तो एनी ऑफ the science में भी इंडिकेटिव ऑफ फायर और एन एक्सप्लोजन, तो ऐसा कुछ भी साइन मिलता है, इसका अर्थ क्या है कि कहीं बड़े एरिया में आग लगा या एक्सप्लोजन हुआ है। तो फिगर में है कि Self Rescuer का कंस्ट्रक्शन डिटेल्स दिया हुआ है, उसको एक बार हम लोग क्या करते हैं देख लेते हैं। तो वन है कवर है, दो है रिटेनिंग बैंड है, तीन है कंटेनर है, फोर है रिलीज लीवर है, फाइव है आइडेंटिफिकेशन। तो कुछ ज़्यादा नहीं है, ये वाले वन कवर को हम लोग हटाते हैं और ये माउथ पीस को हम लोग अपने नाक और माउथ में लगाते हैं, ठीक है, और ये इसके थ्रू एयर पास होता है। इसमें बहुत ज़्यादा नहीं, इसमें कोई करगेटेड होस पाइप जो कि gas mask में था वो नहीं है। इसका वेट वन के जी होता है। इसको हम लोग normally half hour to one hour के लिए यूज़ कर सकते हैं, ठीक है।
और Self Rescuer जो भी हम लोग जितना भी इस टाइप का ब्रीथिंग अपरेटस यूज़ करते हैं, हर चीज़ में हम लोग सांस क्या करते हैं, माउथ के थ्रू लेते हैं, एक नोज़ क्लिप रहता है उससे हम लोग क्या करते हैं, नाक को बंद कर लेते हैं। तो नॉर्मली इन चीज़ों को पहनने के बाद बोलना मुश्किल होता है, तो हम लोग इशारे में साइंस से बात करते हैं। तो Self Rescuer का मेन यही पर्पस है। ये कैनिस्टर के अंदर का डायग्राम है कि डस्ट फिल्टर है, फाइन डस्ट फिल्टर है, कोर्स डस्ट फिल्टर है, ड्राइंग एजेंट है, ठीक है, हॉपकेलाइट केमिकल है, और फिर ये एक्सपिरेटरी बल्ब है, नोज क्लिप है, इससे नाक को बंद करते हैं, ठीक है, माउथ पीस है जो माउथ से अटैच्ड होता है। एक हीट एक्सचेंजर केमिकल भी यूज़ करते हैं जो कि हीट को थोड़ा बहुत एक्सचेंज करता है, यानी कि ये गर्म बताया था एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, तो जो हीट प्रोड्यूस होता है ये इस ये क्या करता है उसको कुछ हद तक एब्जॉर्ब करने का कोशिश करता है। तो गैस Self Rescuer और gas mask दोनों का working एक ही है, बस साइज डिफरेंस है और थोड़ा सा कंस्ट्रक्शन डिफरेंस है, बाकी जो केमिकल दोनों में यूज़ होता है वो सेम ही है, ठीक है, तो कोई अंतर नहीं, बस working time Self Rescuer का कम है, ये लाइट वेट होता है, तो इसको हम लोग नॉर्मली अपने साथ डिग्री थ्री माइंस या ज़्यादा गैसी माइंस में अगर काम करते हैं तो वर्कर्स इसको लेके जाते हैं, ठीक है। अब इसमें बोल रहा है कि the Self Rescuer can be used for one hour after its seal is broken in atmosphere of one percent C O. तो वन परसेंट जहाँ सी ओ है वहाँ हम लोग क्या कर सकते हैं, Self Rescuer को एक घंटे तक यूज़ कर सकते हैं। अगर वन परसेंट से ज़्यादा है तो फिर ये डेढ़ परसेंट है सपोज, तो हम लोग आधा घंटा पैंतालीस मिनट इस टाइप ही यूज़ कर पाएंगे। इसका वेट कितना है, वन के जी। मेन काम क्या है इसका, सी ओ को सी ओ टू में कन्वर्ट करना। Self Rescuer और gas mask दोनों क्या है, escape appratus है, जो हम लोग को कहीं फायर या एक्सप्लोजन होने के बाद वहाँ से निकलने में मदद करता है, ठीक है। ये क्या है, ब्रीथिंग अपरेटस नहीं है। क्यों ब्रीथिंग अपरेटस नहीं है? क्योंकि हम लोग को सांस लेने के लिए बाहर के एटमॉस्फेयर पे डिपेंड होना पड़ता है। हम लोग बाहर के एयर को ही सांस लेते हैं, तो ऐसे एयर में क्या होना चाहिए कि ऑक्सीजन सफिशिएंट क्वांटिटी में होना चाहिए, इसलिए ये ब्रीथिंग अपरेटस नहीं है, ये escape appratus है। इसको लगा के हम लोग क्या कर सकते हैं, वैसे एरिया से निकल सकते हैं जहाँ की पॉइजनस गैसेस बहुत ज़्यादा है, ठीक है, ओके।